Hello everyone, welcome to special study with Ram में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों एक बड़ा ही नोटिफिकेशन इस वीडियो में शेयर किया जाएगा। एडमिट कार्ड 2024 जो फरवरी मंथ में 6 फरवरी से चाहे 8 फरवरी हो या फिर 18 फरवरी के बीच में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना हो DSSSB की तरफ से। तो दोस्तों फाइनली उनका जो एडमिट कार्ड रिलीज किया गया है उस लिंक से एडमिट कार्ड किसी का डाउनलोड नहीं हो पा रहा है या फिर किसी सर्वर की प्रॉब्लम चल रही है या फिर लिंक ओपन होती है उसका सेशन समाप्त हो जाता है और एडमिट कार्ड क्यों नहीं डाउनलोड हो रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में शेयर किया जाएगा कि आप कैसे अपने इस नए लिंक के माध्यम से आप अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। आप दोस्तों लाइव प्रूफ दिखाएंगे आप एडमिट कार्ड कैसे आप अपना अपना डाउनलोड करेंगे, क्योंकि दोस्तों 6 फरवरी से एग्जामिनेशन चालू हो जाएंगे। अभी आज 3 फरवरी को कोई भी एडमिट कार्ड अभी तक किसी का डाउनलोड नहीं हुआ है। इसकी सारी वजह देख लेते हैं। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों कोई भी तो दोस्तों जैसे आप DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट में आएंगे तो एक नया सेक्शन आपको यहाँ पे देख लें, एक नई नोटिफिकेशन दी गई है। यहाँ पे यहाँ पे देख लें एक पब्लिक नोटिस जारी किया गया है, the provisional and for the updating the email and mobile number. देख लें यहाँ पे updating email and mobile number of the applicant who forget their O A R S login password. जी हाँ दोस्तों, यदि लॉगिन पासवर्ड आपका ओ ए आर एस का किसी कारण भूल गया तो देख लें also have not access their registered email and mobile number will likely to be available O R S. देख लें दो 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 हज़ार चौबीस फ्राइडे फ्रॉम एक बज के पी एम पर ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था। इस नोटिफिकेशन के अनुसार दोस्तों इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे जैसे दोस्तों लेटेस्ट अपडेट के एक सेक्शन पर आएंगे तो यहाँ पे देख लें जो कंप्यूटर बेस्ड है नवंबर, यहाँ पे देख लें एग्जामिनेशन का जो एडमिट कार्ड है यहाँ पे देख लें किस प्रकार से इंटरफेस होगा आपको। तो कैंडिडेट लॉगिन देख लें, login and to view download admit card, अपना एप्लीकेशन नंबर जो भी आप फॉर्म भरते समय मिला होगा और अपनी डीओबी डालेंगे तो यहाँ पे देख लें लॉगिन करते ही आपका पास जो एडमिट कार्ड हो जाएगा यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे देख लें लॉगिन, आप केवल रीसेट का ऑप्शन हटा दिया गया है, यहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं इस नए लिंक के माध्यम से। और नया लिंक दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है, आप वहां से जाकर चेकआउट कर लें। यदि दोस्तों किसी कारणवश आपका पासवर्ड रीसेट नहीं हुआ तो उसके लिए आपको 3 स्टेप करना होगा। देख लें लॉगिन पेज, सबसे पहले लॉगिन पेज में आपको जाना होगा। तो लॉगिन पेज में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा, यहाँ पे देख सकते हैं कैंडिडेट लॉगिन, अपनी यूजर आईडी या यूजर या लॉगिन आईडी डालेंगे, फॉर्म भरते समय आपको मिला होगा अपना यूजर आईडी, और इंटर पासवर्ड करेंगे और यहाँ पे देख लें लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का नया इंटरफेस रीसेट पासवर्ड का सेक्शन आ जाएगा और रीसेट पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे। पुराने पास देख लें applicant must reset password on first login after hitting the link candidate must reset for the thirty minute. इन 30 मिनट के अंदर ही आपका नया पासवर्ड बनने के लिए तैयार हो जाएगा। सेकंड स्टेप में देख लें candidate must fill login ID Captcha click get password button password setting link will be sent registered email ID में आपको थोड़ी ही कुछ ही मिनट, एक या दो मिनट के अंदर भेज दिया जाएगा। अपनी यूजर आईडी या लॉगिन आईडी डालेंगे और कैप्चा डालेंगे, गेट पासवर्ड और लॉगिन करेंगे दोस्तों, तो आपका एक नया इंटरफेस होगा। यहाँ पे देख लें जो स्टेप थ्री, और यहीं से आपका नया पासवर्ड बनना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख लें कुछ इस टाइप का इंटरफेस होगा। सेट न्यू पासवर्ड, अपने दो, दो बार पासवर्ड डालना है और सभी अक्षरों को मिला मिला के नहीं अलग अलग डालना है और कंफर्म कर देना, तो अपने ईमेल आईडी में एक नया मैसेज आएगा। इस प्रकार से अपना फिर से आएंगे दोस्तों DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट में। तो यहाँ पे देख लें लिंक के बाद एक नया एक फिर से दिखाई देगा आपको, जो एडवर्ट एडमिट कार्ड के लिए देख लें फिर से एक नई लिंक जारी की गई। यहाँ पर जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से नया इंटरफेस होगा, यहाँ पे देख लें, और इस प्रकार से अपना नया एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल आज ही ये लिंक जारी की गई है। Thank you.